इसलिए मैंने जल्दी जल्दी सत्ताम कर लिया फिर मैं जल्दी से प्रेशन अब भी हो गई उसके बाद में चले के पूजा बनने के लिए यह आप देख सकते हो मेरा चोटा सा प्यारा सा मंदिर जहां पे चोटा सा कट्टु कुपार जी भी है और यह जो आप श्री राधिक प्रिशने का मूर्पी देख रहे हो यह मैं जब प्रिंदभान के इति में वहां से लाई थी जह बहुत अच्छा लगा तो मैंने थोड़ा सा प्रेयर भी किया बगवान जी के सामने मैंने उनको यह बोला है बगवान जी इस प्लाइट में सब को अच्छा रखना हिली रख कर दोधाब च्छों की जब शूटे च्छोटे बच्छों के लिए कि लिए में के वहां प्रेष की लगता है यह थोड़ा सा इक्साइज हो जाता है चोटी चोटी चीजों से ही ते खुशिया मिलती हम लोगों और यह मेरा फ्लैट के अंदर वाला है मैं तभी आपको बहुत सबीका हूंगी और यह मेरा चोटा सा रूम है जो कि मुझे बहुत क्यूट लगता है और सिंगरपूर में घर टूरना बहुत टूरना बहुत है वह एक छोटा सा बैट्रूम में चोटा सा लीविंड रूम है और एक छोटा सा खिच्छूम है और ओविस्टी वॉश्ण को है ही है तो आप लोग देखी रहे हो मुझे मेरा जो भर है वो मुझे पता नहीं मुझे थोड़ा सा ओसी दी है कि मैं अपना घर बहुत च्लीन रखो हाईजीन मेंटें करो मुझे गंदीगी एक तब नहीं पसंद तो इससी विए मैं हमेशा नीचन क्लीन रखने के लिए ट्राइ करती हूँ आज मैं थोड़ी से अपने लिए खल्दी खाना बनाती हूँ जो की स्नाक्स है और आज मेरा यही लंच है और यही डिनर है इसमें अपलोग दे की सकते हो मैं पहले बना रही हूँ एक स्क्रैंबिल उसके बाद मैं बनाऊंगी जो सौसजेज है उसका तोरा सा मसाला देके चटपती सा बनाऊंगी जावे मैंने यूस किया है ग्रीन चीली, कार्ली, स्प्रिंग अनियन, ब्लाक बिंग सौस, औरी गैनुस प हो गया रेडी पांच मिनिट में उसके बाद मैं इसको टेस्ट भी किया मुझे तो बहुत अच्छा लगा और खेली भी है आई होप आप लोग को यह मेरा वीडियो अच्छा लगे प्लीज आप लोग मुझे फोरो करो सब्स्क्राइब करो लाइक भी करो